जब आप यूपीएससी सीएससी एग्जाम देते हैं, मतलब सिविल सर्विस का एग्जाम देते हैं और उसमें अच्छे मार्क्स आते हैं आपके, जो कि IAS के लिए कट ऑफ लगती है, तो फिर आपको IAS बना दिया जाता है, मतलब कि इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस को ज्वाइन कर लेते हैं आप। और ज्वाइन करने का मतलब ये है कि आप IAS ऑफिसर बन गए। लेकिन कभी-कभी ये कन्फ्यूजन लोगों को हो जाता है कि जो ये सोचते हैं कि IAS मतलब कलेक्टर या डीएम और डीएम मतलब IAS. तो देखिए ऐसा नहीं है। IAS और जो कलेक्टर या डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, इन दोनों में बहुत ज़्यादा अंतर होता है। अंतर को समझें अगर हम, तो अंतर को कुछ इस प्रकार से समझेंगे। देखिए जो IAS एक है वह all India all India service है। ऑल इंडिया सर्विस का मतलब ये है कि IAS बनने के बाद पूरी इंडिया में सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा किसी भी स्टेट में आपको भेजा जा सकता है और वहाँ पर आपको अपनी सेवाएं देनी होंगी। और दूसरा इसमें यह है कि इसमें भर्ती तो केंद्र सरकार के द्वारा की जाती है, लेकिन काम आप राज्य सरकार के अंडर में भी करते हैं और राज्य सरकार आपको सस्पेंड भी कर सकती है। लेकिन जो डिसमिस करने का अधिकार है, मतलब सर्विस से टोटली निकालने का जो अधिकार है, वो मिला हुआ है सेंट्रल गवर्नमेंट को। तो इन दो बेस के आधार पर ऑल इंडिया सर्विस का निर्माण होता है। दूसरी बात करते हैं कि कलेक्टर क्या है। डीएम या कलेक्टर की बात करें, यह एक पद है जो IAS ऑफिसर को या कभी-कभी rare of chance PCS officer को दिया जाता है। पीसीएस ऑफिसर को स्टेट गवर्नमेंट दे सकती है। कई बार राज्य सरकारों ने स्टेट सिविल सर्विस के ऑफिसर को भी बिना IAS में प्रमोट किए डीएम या कलेक्टर की पोस्ट दी है। तो इसी वजह से डीएम या कलेक्टर मतलब 95% IAS ऑफिसर को बनाया जाता है, और जबकि 5% चांस ऐसे भी होते हैं जो स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा पीसीएस, सीनियर पीसीएस ऑफिसर हैं, उनको भी डीएम या कलेक्टर की पोस्ट दी जाती है। तो यह एक पोस्ट है, यह एक जो पद है या कहें पद है, जबकि यह एक सर्विस है। IAS एक सर्विस होती है जिसको ज्वाइन करने के बाद आप कहलाते हैं IAS ऑफिसर। तो सिंपल सा मतलब ये है कि IAS बनने के बाद आपको कलेक्टर या और भी पद मिल सकते हैं, वो मिलते हैं या तो कलेक्टर, और इसका एक अपना एक क्रमांक होता है। ऐसा नहीं कि आप IAS बने डायरेक्ट आप डीएम या कलेक्टर बना दिए गए। जबकि IAS बनने के बाद एक सीरियल के हिसाब से, जैसे कि आप जब जूनियर स्केल पे चलेंगे आपको अलग पद दिए जाएंगे, आप सीनियर स्केल पे चलेंगे तो आपको अलग पद दिए जाएंगे। एक कलेक्टर पद जो होता है वो लगभग IAS जब कम से कम चार साल की सर्विस अपनी पूरी कर लेते हैं उसके बाद ही उनको ये पद दिया जाता है। तो इसलिए IAS एक सर्विस होती है और डीएम और या कहें कलेक्टर एक पद होता है जो IAS बनने के बाद मिलता है या बहुत ही ज़्यादा सीनियर पीसीएस ऑफिसर बनने के बाद मिलता है। तो इसमें कभी भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि IAS क्या है और डीएम या कलेक्टर क्या है।